हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के हिंदी का महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे। ये ऐसे प्रश्न हैं फ्रेंड्स जो आपके प्रीवियस ईयर पेपर में जैसे 2023, 2022, 2020, 2019, 2018 में ये सभी प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं, जो आपके 2024 में होने वाले बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये सभी प्रश्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे आपको ये पता चल सके कि आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में कैसे प्रश्न आते हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला सवाल है कि कौन सा युग हिंदी गद्य के उत्कर्ष का सूर्योदय काल था। तो फ्रेंड्स, जिसका ऑप्शन है छायावादोत्तर युग, द्विवेदी युग, भारतेंदु युग या छायावादी युग। फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो फ्रेंड्स, जो पहला सवाल है, पहले सवाल का सही जवाब है भारतेंदु युग। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी होगा कि भारतेंदु युग हिंदी गद्य के उत्कर्ष का सूर्योदय काल कहा जाता था। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। इस प्रश्न को तो आप जरूर याद रखिएगा कि सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन काल है 1870 ईस्वी में, 1880 ईस्वी में, 1900 ईस्वी या 1868 ईस्वी। तो फ्रेंड्स, जो सरस्वती पत्रिका का जो प्रकाशन काल है वो 1900 ईस्वी में माना जाता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका सी कि 1900 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन काल कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला सवाल है आपके सामने, यहाँ पे देख सकते हैं तीसरा नंबर का सवाल है कि तिब्बत यात्रा के लेखक कौन है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तिब्बत यात्रा है, इसके लेखक का नाम बताना है, जहाँ पे इसका ऑप्शन है अज्ञेय, राय कृष्णदास, राहुल सांकृत्यायन या अध्यापक पूर्ण सिंह। तो फ्रेंड्स, जो तिब्बत यात्रा के लेखक कौन है, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी कि तिब्बत यात्रा के जो लेखक हैं राहुल सांकृत्यायन है। तो इसको आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, और एक जगह कॉपी पे लिख भी लीजिएगा और याद करके इस वीडियो को एक दो बार देख लीजिएगा, जिससे आपको ये सभी प्रश्न आपको याद हो जाए। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपका है कि छायावादोत्तर काल की पत्रिका है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन है सरस्वती है, हंस है, कादम्बिनी है या हरिश्चंद्र मैगजीन है। तो फ्रेंड्स, जो छायावादोत्तर काल माना जाता है वो छायावादोत्तर काल की जो पत्रिका है वो कादम्बिनी है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा कि छायावादोत्तर काल की पत्रिका है कादम्बिनी। तो कादम्बिनी को आप फ्रेंड्स याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि सत्यार्थ प्रकाश रचना है, यानी सत्यार्थ प्रकाश रचना किसका है? ऑप्शन है वासुदेव शरण अग्रवाल, राजा लक्ष्मण सिंह, स्वामी दयानंद या सदन मिश्र। तो फ्रेंड जो सत्यार्थ प्रकाश है इसकी रचना क्या, सत्यार्थ प्रकाश रचना है किसकी रचना है फ्रेंड्स? तो वो है आपका स्वामी दयानंद का। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपको समझ में आ गया होगा कि सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है फ्रेंड्स, तो स्वामी दयानंद की पत्रिका है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स अगला सवाल छठवां नंबर का, ये आपके पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है, इसको आप याद रखिएगा कि रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं, यानी रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन है फ्रेंड्स? ऑप्शन है इंसा अल्लाह खां है, सदन मिश्र हैं, लल्लू लाल हैं या दौलत राम है। तो फ्रेंड जो रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं वह इंसा अल्लाह खां है। तो इसका सही जवाब होगा ए वाला कि रानी केतकी की कहानी का लेखक कौन है फ्रेंड्स, तो इंसा अल्लाह खां है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपके प्रश्न पत्र के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, सातवां नंबर का, कि खड़ी बोली की प्रथम गद्य रचना मानी जाती है। ठीक है, तो प्रथम गद्य रचना किसको मानी जाती है? ऑप्शन है राग दरबारी को, क्या भूलूं क्या याद करूं, गोरा बादल की कथा, साहित्य लोचन। तो फ्रेंड्स प्रथम गद्य रचना मानी जाती है तो गोरा बदल, सॉरी दोस्तों, गोरा बादल की कथा को गद्य रचना मानी जाती है प्रथम। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है फ्रेंड्स, इन सभी प्रश्नों को आप याद रखिएगा। फ्रेंड्स आपका अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध आलोचक है, यानी प्रसिद्ध आलोचक का नाम बताना है। जो आपके सामने ऑप्शन है कि मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, महादेवी वर्मा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ से प्रसिद्ध आलोचक जो थे वह आचार्य रामचंद्र शुक्ल थे। तो इसका सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन कि आचार्य राम शुक्ल जी हैं। तो प्रसिद्ध आलोचक कौन है फ्रेंड्स? तो आचार्य राम शुक्ल हैं। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है नौवां नंबर का कि कला और संस्कृति के लेखक कौन है? ऑप्शन हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, जैनेन्द्र कुमार है, डॉक्टर धर्मवीर भारती हैं या वासुदेव शरण अग्रवाल हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो कला और संस्कृति के लेखक हैं वो वासुदेव शरण अग्रवाल हैं। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं आप कि नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है फ्रेंड्स? ऑप्शन है इंसा अल्लाह खां है, राजा लक्ष्मण सिंह है, लल्लू लाल है या सदन मिश्र है। तो फ्रेंड्स नासिकेतोपाख्यान के लेखक जो है फ्रेंड्स सदन मिश्र है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको तो आप याद रखिएगा कि क्या भूलूं क्या याद करूं, नीर का निर्माण फिर किस लेखक की रचना है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन है अमृत राय, हरिवंश राय बच्चन, डॉक्टर रामविलास शर्मा, जयशंकर प्रसाद। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे है आपका कि क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर, ये जो आपके इसके लेखक कौन है फ्रेंड्स, तो वो है हरिवंश राय बच्चन। तो इसका सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, तो क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर किसने लिखा था फ्रेंड्स, हरिवंश राय बच्चन ने लिखा था। ये आपके पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है यहाँ पे कि द्विवेदी युग की काल अवधि है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बताना है कि द्विवेदी युग जो है उसकी काल अवधि कितनी मानी जाती है। ऑप्शन है अट्ठारह सौ इक्यावन से लेकर अट्ठारह सौ सत्तासी ईस्वी के बीच में, या अट्ठारह सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ चौदह के बीच में, अट्ठारह सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ चौंतीस के बीच में, या उन्नीस सौ लेकर उन्नीस सौ बाईस। देखिए फ्रेंड्स, जो द्विवेदी युग का काल अवधि है उन्नीस सौ से लेकर उन्नीस सौ बाईस तक माना जाता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा कि द्विवेदी युग की जो काल अवधि है कितना, उन्नीस सौ से लेकर उन्नीस सौ बाईस ईस्वी तक। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो तेरहवां नंबर का है कि छायावादी युग के लेखक कौन है। ठीक है, आपको बताना है कि जो छायावादी युग है उसके लेखक कौन है। ऑप्शन है पदम सिंह शर्मा, प्रभाकर, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, अमृत राय। देखिए फ्रेंड्स, जो छायावादी युग के लेखक है उसमें आते हैं आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो इसका सही जवाब होगा आपका सी वाला ऑप्शन कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं छायावादी युग के लेखक हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसको आप याद रखिएगा। आपके सामने चौदह नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं, ये भी आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। अमीर खुसरो से संबंधित आपके पेपर में पूछता रहता है सवाल कि अमीर खुसरो की रचना का नाम क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो अमीर खुसरो हैं उसकी रचना का नाम क्या है। ऑप्शन है शब्दानुशासन, साखिया, बीजक, अष्टयाम या पहेलियाँ या मुकरियाँ। तो फ्रेंड्स, जो अमीर खुसरो की रचना का नाम है वो पहेलियाँ और मुकरिया जो है अमीर खुसरो की रचना है। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जो पहेलियाँ और मुकरियाँ हैं वो अमीर खुसरो की रचना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो पंद्रह नंबर का है कि श्रृंगार रस मंडल रचना के लेखक कौन है। ठीक है, ऑप्शन है गोकुल नाथ जी, नाभादास, बैकुंठ मणि शुक्ल, गोस्वामी विट्ठलनाथ। देखिए फ्रेंड्स, जो श्रृंगार रस मंडल है इसकी रचना के लेखक कौन है फ्रेंड्स, तो गोस्वामी विट्ठलनाथ है। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा आपका, डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं।
आपके सामने सोलह नंबर का सवाल है कि बेईमानी की परत किस विधा की रचना है, ठीक है। जैसे इसे बेईमानी की परत है, इसकी विधा बताना है आपको कि एक नाटक है, कहानी है, उपन्यास है या निबंध है। तो फ्रेंड्स जो बेईमान की परत है एक निबंध है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला, कि बेईमान की परत किस विधा की रचना है, तो ये एक निबंध है, ठीक है। बेईमान की परत क्या है फ्रेंड्स, निबंध। इसको आप साथ में याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको आप जरूर याद रखिएगा कि सन्नाटा के लेखक कौन है, यानी पूछता है पेपर सन्नाटा के लेखक कौन है। ऑप्शन है अज्ञेय जी हैं, जैनेन्द्र कुमार, रामवृक्ष बेनीपुरी, वासुदेव शरण अग्रवाल। तो फ्रेंड्स जो सन्नाटा के लेखक हैं वो रामवृक्ष बेनीपुरी हैं, तो इसका सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन कि सन्नाटा के लेखक कौन है, रामवृक्ष बेनीपुरी, यानी रामवृक्ष बेनीपुरी ने सन्नाटा लिखा है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला आपका सही होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे अट्ठारह नंबर का सवाल देख सकते हैं आप हैं कि पृथ्वी पुत्र किस विधा की रचना है। ऑप्शन है ये एक निबंध है, संस्मरण है, कहानी है या आत्मकथा है। तो फ्रेंड्स जो पृथ्वी पुत्र है वो एक क्या है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे पृथ्वी पुत्र है, किस विधा की रचना है, तो पृथ्वी पुत्र, पुत्र जो है एक निबंध है फ्रेंड्स, इसका सही जवाब होगा निबंध। तो पृथ्वी पुत्र क्या है फ्रेंड्स, आपका एक निबंध है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है उन्नीस नंबर का, ये आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तो आप याद रखिएगा कि पूस की रात और कफन कहानी के लेखक कौन है। ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद जी हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं, मुंशी प्रेमचंद्र है या महादेवी वर्मा है। देखिए फ्रेंड्स जो पूस की रात और कफन ये इसके लेखक कौन है फ्रेंड्स, तो मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। तो इसका सही जवाब होगा मुंशी प्रेमचंद्र। मुंशी प्रेमचंद्र जो द्वारा लिखा गया पूस की रात और कफन है, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा, साथ में याद रखिएगा कि क्या है, कहानी है। पूस की रात क्या है, कहानी है, और कफन भी क्या है, एक कहानी है, ठीक है। तो साथ में इसको याद जरूर रखिएगा, ये आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपके सामने ये बीस नंबर का सवाल है, बीसवां नंबर, कि पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी किस कहानी के लेखक हैं। पहला ए ऑप्शन है कि ठलुआ क्लब है, कफन के, मंत्र के, झलमला के। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी किस कहानी के लेखक हैं, तो इसका सही जवाब होगा आपका डी वाला ऑप्शन झलमला, ठीक है फ्रेंड्स। तो बीसवां का आप याद रखिएगा कि पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी द्वारा लिखा गया क्या है फ्रेंड, तो वो है आपका झलमला, इसको साथ में याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने अगला सवाल इक्कीस नंबर का कि उसने कहा था किस विधा की रचना है। आपको बताना है कि उसने कहा था क्या है, एक नाटक है, एकांकी है, कहानी है या उपन्यास है। तो फ्रेंड्स जो उसने कहा था ये किस विधा की रचना है फ्रेंड्स, तो ये कहानी है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा कि उसने कहा था किस क्या है फ्रेंड्स, तो ये एक कहानी है, ठीक है।
देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि आधुनिक साहित्य की सबसे लोकप्रिय विधा क्या है? उसे क्या बोलते हैं, नाटक को कहा जाता है या कहानी को या उपन्यास को या एकांकी को? इस प्रश्न को भी आप इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, इसको लिख के आप याद रख लीजिएगा कि देखिए यहाँ पे आधुनिक साहित्य की सबसे लोकप्रिय विधा बताना है, ठीक है। विधा में जैसे आता है नाटक, उपन्यास, कहानी, एकांकी, इसमें से सबसे लोकप्रिय किसे माना जाता है? तो एकांकी को माना जाता है। इसका सही जवाब होगा डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। तो फ्रेंड्स देखिए आपके यहाँ पे हिंदी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट बाईस क्वेश्चन कराए हैं, इसमें से ही आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले प्रश्न हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आपको पूरा का पूरा फुल वॉच करना है, जिससे आपको ये सभी प्रश्न आपको याद हो सके, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।